महिज त्रामोदिन खाल और आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम्स फिमंडी शहर में दो मस्डिदों में मोबाइल चोरी की घटना सामने आई है दोनों मस्डिदों में चोरी करने वाला एक ही शक्स दिखाई दे रहा है महिज 11 से 12 मिनट के अंतर में ये दोनों मस्डिदों में चोरी हुई है CCTV फिटेज में साब देख सकते हैं ये 26 अप्राइल की फिटेज है पहले ये चोर हिमंडी के कॉटर गेट जामा मस्डिद में दाखिल होता है और उस वक्त सुबह के 10 बच कर 3 मिनट हो रहे थे यहां मस्डिद में कई लोग सोय हुए होते हैं और इन सोय हुए लोगों के सर के पास ये जाकर चोर बैट जाता है और फिर एक मोबाइल चोरी करके वहां से फरार हो जाता है इसके बाद यही चोर भिमंडी के निजाम पुरा बीच मस्डिद महभूब सुबहानी में दाखिल होता है और सुबह 10 बच कर 15 मिनट उस वक्त हो रहे थे यहां भी लोग मस्डिद में सो रहे थे और चोर पहले टहल घूम कर जाइजा लेता है कि कोई जग रहा है या सभी सो रहे है और फिर यह चोर जमीन पर बैठ जाता है इसके बाद एक मोबाइल फोन चोरी करके वहां से भी फरार हो जाता है दो चोरी की वारदात वो भी मस्डिद में महज 11 से 12 मिनट के अरक परक में इस घटना को अंजाम चोर ने दिया है वहीं सवाल हुखता है कि इस तरह से मस्डिदों में चोरी की घटना ऐसा लग रहा है कि इन चोरों को जरा भी अब किसी से खौफ नहीं है चलिए मान लेते हैं कि किसी इनसान से खौफ नहीं है लेकिन इन चोरों में अब खुदा ईश्वर भगवान से भी लगता है इन्हें डर नहीं लगता है जो धार्मे का स्थानों को भी ये चोर अब छोड़ नहीं रहे है और चोरी की घटना को अंजाम दे रहे हैं